भोजन पकाने की बात हो, शरीर की मालिश या त्वचा और बालों पर तेल लगाने की, नारियल तेल एक ऐसी बहुमुखी सामग्री है जिसका प्रयोग कई तरह से किया जाता है। साथ ही यह संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद ही होता है, इसलिए इसे सुपर फूड भी कहा जाता है। हेल्दी फैट्स, एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर नारियल तेल त्वचा की कई समस्याओं को दूर करने में भी बहुत प्रभावी होता है। जिन लोगों को चेहरे पर कील मुहासे, डेड स्किन, ड्राई स्किन जैसी समस्या रहती है, उनके लिए नारियल तेल बहुत लाभकारी साबित होता है। सिर्फ इतना ही नहीं, चेहरे के दाग धब्बे दूर करने और त्वचा में प्राकृतिक निखार लाने में भी नारियल तेल बहुत मददगार है। बस आपको इसका सही तरीके से चेहरे पर प्रयोग करना है। बहुत से लोग इस बात को लेकर काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं कि नारियल का तेल दाग धब्बे को कैसे दूर कर सकता है या दाग धब्बे हटाने के लिए नारियल तेल का प्रयोग हम कैसे कर सकते हैं। अगर आप भी चेहरे पर काले धब्बों से परेशान हैं तो आप इस वीडियो को पूरे एंड तक देखिए। मैं आपको कुछ ऐसे तरीकों के बारे में बताने वाली हूँ जिससे आप आसानी से नारियल तेल का इस्तेमाल करके अपने दाग धब्बों से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि कैसे हम लोग इसका उपयोग कर सकते हैं। नारियल तेल त्वचा की सूजन को कम करने में मदद करता है, साथ ही साथ डार्क सर्कल को भी कम करने में काफ़ी प्रभावी होता है। तो चलिए जानते हैं कैसे हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सोने से पहले चेहरे पर नारियल तेल लगाएं। आपको रोज़ाना रात में सोने से पहले अच्छी तरह चेहरा धोने और साफ करने के बाद चेहरे पर नारियल तेल लगाकर कुछ मिनट सर्कुलर मोशन में मालिश करनी चाहिए। इससे सिर्फ दाग धब्बे साफ करने में ही नहीं बल्कि त्वचा को सॉफ्ट और मॉइस्चराइज करने में भी मदद मिलेगी। नारियल तेल में एलोवेरा मिलाकर लगाएं। एलोवेरा और नारियल तेल दोनों का मिश्रण दाग धब्बों की छुट्टी करने में काफ़ी मदद कर सकता है। आपको एक चम्मच एलोवेरा जेल लेना है और इसमें एक चम्मच नारियल तेल और गुलाब जल या नींबू का रस मिलाना है। इसे चेहरे पर लगाएं और मालिश करें। रात भर के लिए छोड़ दें और सुबह धो लें। नारियल तेल और दही का फेस पैक। दही में भी लैक्टिक एसिड होता है जिससे दाग धब्बे को दूर किया जा सकता है। आपको बॉल में एक एक चम्मच दही, नारियल तेल और नींबू का रस डालकर अच्छी तरह मिलाना है। आपके नेचुरल फेस पैक तैयार हो जाएगा। इसे आपको रात में सोने से पहले चेहरा धोकर फिर सामान्य फेस पैक की तरह इसे अप्लाई करना है। पंद्रह मिनट बाद चेहरे को धो लेना है। इसे सप्ताह में दो से तीन बार प्रयोग जरूर करें। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू.